Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लोग दण्डक ज्वर के बारे में पढ़ेंगे कि दण्डक ज्वर क्या होता है। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में हम लोग इसे Dengue Fever के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Ayurveda के अकॉर्डिंग जो होता है ना, दण्डक ज्वर क्या होता है। तो इसमें बताया गया है, इसमें रोगी डंडे के इसमें रोगी डंडे से मारने के समान पीड़ा का पीड़ा महसूस करता है, तो इसे दण्डक ज्वर कहते हैं। मतलब कि दण्डक ज्वर जो होता है ना, इसके नाम से ही पता चलता है कि दण्डक ज्वर क्या होता है। मतलब दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, वो ऐसा महसूस करता है जैसे उसे डंडे से मारा गया है, ठीक है। तो इसी वजह से इस ज्वर का नाम दण्डक ज्वर पड़ा है। यहाँ बताया गया है कि आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में इसे हम लोग Dengue Fever, डेंगू या फिर Break Bone Fever या फिर हड्डी तोड़ बुखार के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। मतलब जो दण्डक ज्वर होता है ना, उसको हम लोग Dengue fever, break bone fever या फिर हड्डी हड्डी तोड़ बुखार के नाम से हम लोग जानते हैं। अब हम लोग दण्डक ज्वर के निदान के बारे में पढ़ेंगे कि दण्डक ज्वर जो होता है ना, किन निदानों का सेवन करने से उत्पन्न होता है। इसमें बताया गया है कि इस ज्वर का प्रमुख निदान एक विषाणु होता है जिसे हम लोग TogaVirus नाम से जानते हैं, जो कि AedesAegypti नामक मच्छर के काटने से मानव शरीर में फैलता है। मतलब दण्डक ज्वर के निदान के बारे में बताया गया है कि दण्डक ज्वर जो होता है ना, TogaVirus की वजह से मतलब उत्पन्न होता है, जो कि AedesAegypti एक mosquito होती है, फीमेल mosquito होती है, उसके द्वारा जो होता है ना, काटने से ये रोग फैलता है। संचय काल यानी कि इंक्यूबेशन पीरियड के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं कि इंक्यूबेशन पीरियड ऑफ वायरस क्या होता है। मतलब कि जो डेंगू का जो वायरस होता है, TogaVirus, उसका इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, पाँच से सात दिन जो होता है ना, इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। अब हम इसकी संप्राप्ति के बारे में पढ़ेंगे कि दण्डक ज्वर जो होता है ना, उसकी संप्राप्ति क्या होती है। तो इसकी संप्राप्ति में बताया गया है कि इस विषाणु का प्रभाव शरीर में रस, लसिका, यकृत, प्लीहा और लसिका ग्रंथियों पर पड़ता है। तत्पश्चात जो होता है ना, रोग उत्पत्ति होती है। मतलब कि जब कोई AedesAegypti mosquito है, अगर वो TogaVirus से इन्फेक्टेड है, ठीक है, अगर वो हमें काट लेता है तो पाँच से सात दिन में जो होता है ना, अगर वो हमें काट लेता है तो ये हमारे शरीर के रस, लसिका, यकृत, प्लीहा और लसिका ग्रंथियों पर अपना प्रभाव डालता है, जिसकी वजह से जो होता है ना, रोग उत्पत्ति होती है। अब हम लोग दण्डक ज्वर के लक्षण के बारे में पढ़ेंगे कि दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है उसके क्या-क्या लक्षण होते हैं। ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, उसमें बताया गया है कि ज्वर दूसरे तीसरे दिन कम होता है, फिर पुनः चढ़ जाता है। इसी को हम लोग Saddle Back Fever नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, उसके हाथ, पैर, कटी, सिर और नेत्रों में भी तीव्र पीड़ा होती है। शरीर में जकड़ाहट पाई जाती है, अस्थियों में तीव्र पीड़ा पाई जाती है, गले में खराश रहता है, ठीक है, वमन एवं हल्लास का अनुभव होता है, शरीर में दाने पाए जाते हैं, उनकी नाड़ी मंद हो जाती है। मतलब दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, उसकी नाड़ी मंद होती है, मतलब पल्स रेट कम हो जाता है, अति दौर्बलता आ जाती है, भूख नहीं लगती है, क्षुधानाश रहता है। आठवें दिन ज्वर का शमन हो जाता है। मतलब दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, आठवें दिन जो होता है ना, उसमें ज्वर कम हो जाता है। ये सभी जो होता है ना, दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना, उसमें ये लक्षण देखने को मिलते हैं। दण्डक ज्वर का प्रभाव यानी कि दण्डक ज्वर से पीड़ित जब व्यक्ति रहता है तो उसमें क्या-क्या, उसके ऊपर क्या-क्या इफेक्ट पड़ता है उसके बारे में दिया है। उसमें बताया गया है कि लसिका ग्रंथि में वृद्धि पाई जाती है, ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाओं में कमी हो जाती है और प्लेटलेट्स में भी कमी हो जाती है। जो होता है ना, इफेक्ट होते हैं Dengue Fever से पीड़ित व्यक्ति के।
अब हम लोग दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है उसकी साध्यता और असाध्यता के बारे में देखेंगे कि वो कब साध्य होगा और कब असाध्य होगा। दण्डक ज्वर याप या कृच्छ साध्य व्याधि है, मतलब जो दण्डक ज्वर होता है ना वो याप या फिर कृच्छ साध्य व्याधि होता है। मतलब तो दिया है कि बालक या वृद्ध में यह अधिक कष्टकारी होता है, मतलब अगर बालक या फिर कोई वृद्ध व्यक्ति है अगर दण्डक ज्वर से पीड़ित हो जाता है तो अत्यंत कष्ट देता है। उपद्रव उत्पन्न हो जाने पर यह असाध्य हो जाता है, मतलब अगर उपद्रव उत्पन्न हो जाता है दण्डक ज्वर से पीड़ित व्यक्ति में तब वो असाध्य होता है। ज्वर के बारे में मैंने आपको बता दिया कि दण्डक ज्वर क्या होता है, ठीक है, उनको क्या किन किन नामों से हम लोग और जानते हैं, उसका निदान क्या होता है, ठीक है, किस वायरस की वजह से होता है, किसके काटने से उत्पन्न होता है, उसका इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, ठीक है, उसकी संप्राप्ति के बारे में मैंने आपको बताया, ठीक है, और दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है उसके क्या क्या लक्षण देखने को उसमें मिलते हैं, और दण्डक ज्वर से जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसके बॉडी में क्या इफेक्ट पड़ता है अगर वो दण्डक ज्वर से पीड़ित होता है, तो ये सब मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग जो होता है ना दण्डक ज्वर के चिकित्सा सिद्धांत और चिकित्सा के बारे में पढ़ेंगे। अब हम लोग दण्डक ज्वर के चिकित्सा सिद्धांत के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि दण्डक ज्वर का चिकित्सा सिद्धांत क्या है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि रोगी की पर्याप्त विश्राम कराना चाहिए एवं मच्छरों से बचाव रखना चाहिए। मतलब दण्डक ज्वर से जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसे हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा विश्राम कराते हैं और मच्छरों से दूर रखते हैं, मतलब उनको बचाव कराते हैं। ज्वर आरंभ होने पर उष्णोदक का पान दो से तीन दिन तक कराना चाहिए। मतलब जैसे ही हम देखते हैं उसे बुखार आ रहा है तो हमें स्टार्टिंग के दिनों में जो होता है ना दो तीन दिन तक उष्णोदक का पान कराना चाहिए। मल शोधनार्थ विरेचन द्रव्यों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। रोगी को लघु एवं सुपाच्य आहार देना चाहिए, मतलब दण्डक ज्वर से जो पीड़ित व्यक्ति होता है ना उसको हम लोग लघु और सुपाच्य आहार देते हैं। दण्डक ज्वर के चिकित्सा सिद्धांत के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा विश्राम कराना चाहिए, मच्छरों से बचाव रखना चाहिए। जैसे ही हम लोग रोगी मतलब जैसे ही हम लोग देखते हैं कि ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति हो, मतलब अगर कोई व्यक्ति है ज्वर से पीड़ित है तो हमें उसे स्टार्टिंग के दो तीन दिनों में हमें उष्णोदक का पान कराना चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ हमें मल शोधनार्थ के लिए विरेचन द्रव्यों का प्रयोग करना चाहिए और दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है ना उसमें हम लघु और सुपाच्य आहार देते हैं। अब हम लोग चिकित्सा के बारे में पढ़ेंगे कि दण्डक ज्वर से जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसमें हम लोग संशोधन चिकित्सा में क्या करते हैं और संशमन चिकित्सा में हम लोग कौन कौन सी औषधियाँ देते हैं। तो संशोधन चिकित्सा में बताया गया है कि मल शोधनार्थ मृदु विरेचन दे सकते हैं। मतलब कि संशोधन चिकित्सा में ये बताया गया है कि जब हम लोग संशोधन कर्म कराते हैं तो उसमें जो हम लोग मल शोधनार्थ मल संशोधन के लिए जो होता है ना हमें मृदु विरेचन द्रव्यों का प्रयोग करते हैं। दूसरा बताया गया संशमन चिकित्सा। संशमन चिकित्सा में हम लोग किन संशमन चिकित्सा में हम लोग निम्न औषधियों का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि संशमन चिकित्सा में हम लोग गुडुच्यादि क्वाथ दे सकते हैं, ठीक है, कुटकी या फिर सुदर्शन चूर्ण का क्वाथ दे सकते हैं, संजीवनी वटी दे सकते हैं, आनंद भैरव रस दे सकते हैं, त्रिभुवन कीर्ति रस दे सकते हैं, हिंगुलेश्वर रस दे सकते हैं। ये सभी जो होता है ना हम लोग दण्डक ज्वर से पीड़ित जो व्यक्ति होता है उसके सं संशमन चिकित्सा में हम लोग ये सारे सभी द्रव्य दे सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you.